हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी और दोस्तों आज मैं आपको ये वाला डिज़ाइन बताऊंगी टिक्की बनाने का, कैसे बनाते हैं ये। और बहुत आसान डिज़ाइन है और काफ़ी सुंदर लगता है ये बनाना। कलर तो आप के अपने ऊपर है, आपको कौन सा कलर लगाना है इनमें, और ये बताऊंगी मैं। ये देखिए, ये मैंने जो चेन बना के गोल रिंग बनाते हैं टिक्की बनाने का, ये मैं पीछे कितनी वीडियो डाली हुई है टिक्की की, तो और क्रोशिया जो चलाने की वीडियो सिखाने की डाली है, उनमें आप देख सकते हैं कैसे बनता है। बहुत ही आसानी से जो लोग क्रोशिया चलाना सीख गए हैं और सीख पहले से उनको आता है तो वो ये इतना बना लेते हैं। और अब मैं ये बताऊंगी आगे का ये चेन बना के कैसे बनाते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें दोस्तों हमें बिना देखे आती नहीं है, बिना बताए। कुछ चीज़ें तो देख के आराम से बन जाती हैं, कुछ हमें बता के ही आती हैं। अब ये देखिए, इसमें मैं दस दस चेन बनाऊंगी। दस चेन बनाने के बाद दस चेन बनाने के बाद इसको हम यहाँ ज्वाइंट करेंगे। अब यहाँ हर हर टिक्की में हमें ये गैप देखना होता है कि हम इनमें कितने कितने का गैप डालेंगे। ये देखिए, मैं दो दो चेन का गैप रखूँगी, दो दो चावल का। और ये जो मैंने चेन दस बनाई है शुरू में ही, ये वाली, ये जो आप देख रहे हैं, मुझे अब हर बार दस चेन बनानी है। अगर हम इनका चेन का हिसाब सही रखेंगे तो ये हमारे साइज में एक जैसा रहेगा। और इसमें हमें यहाँ सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइंट करना है। अब फिर मैं दस चेन बना लूँगी। ये देखिए, अब मैं ये सारी इस तरीके से इसको पूरा बना लेती हूँ। ये देखिए, ये मैंने सारी बना ली। अब मुझे इसमें दूसरा कलर लगाना है, तो दूसरा कलर मैं कैसे इसमें लगाऊंगी, ये मैं एक चेन सिंगल बना के और इसके यहाँ बराबर तक लगाऊंगी इसको। पाँच, ये मैंने दस बनाई थी तो इसमें मैं ये हाफ बनाऊंगी। और अब मुझे यहाँ कलर चेंज करना है।
ये देखिए, अब मैंने कलर चेंज कर लिया इसमें। कलर चेंज करके अब मैं ये इसमें सबको इसमें ये चावल डबल क्रोशिया ये भरूंगी। अब इसमें मुझे ये चार चार भरने हैं, चार डबल क्रोशिया। ये देखिए, इसमें मैंने चार चार डबल क्रोशिया भर लिए। अब मुझे इन सब चेन में डबल क्रोशिया भरना है पूरा। ये देखिए, इस तरीके से अब मैं ये पूरा बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, एक लाइन मैंने इसमें बना ली और ये चार चार चावल इसमें मैंने डाले हैं डबल क्रोशिया, और बीच में ये एक एक चैन बनाई है, चार के बाद एक चेन, फिर चार, फिर एक चेन। और अब मैं इसमें ये जो दूसरी लाइन है ये वाली, ये करूँगी। दूसरी लाइन करने के लिए देखिए हमें यहाँ दो चैन इसमें बनानी पड़ेंगी शुरू में, और जो दो के बीच में चार डबल क्रोशिया डालने हैं। ये देखिए, चार डबल क्रोशिया डालिया। अब मैं इसमें एक चेन बना लूँगी और फिर जो ये चार हैं इनमें डबल क्रोशिया।
ये देखिए, अब हमें ये पूरा इसी तरीके से बनाना है। ये जो आप देख रहे हैं, ये चार जो डबल क्रोशिया के बीच में एक चेन बनाने के बाद चार चार यहाँ डबल क्रोशिया डालने हैं। तो ये देखिए, अब हमारी ये जो दो लाइन आप देख रहे हैं येलो, ये हो गई इसमें तैयार, ये दोनों। और अब इसमें ये आउटलाइन करूँगी मैं। आउटलाइन करने का तरीका क्या है इसका, ये देखिए, आउटलाइन मैंने सिखाई हुई है आपको पहले भी, मेरे चैनल में आप जाके देख सकते हैं कैसे मैंने बनाई हुई है आउटलाइन। और अब धीरे धीरे मैं आपको कई तरह की आउटलाइन बनानी बताऊंगी। ये देखिए, इसमें हमें पीछे की तरफ से क्रोशिया डालना है, जो चेन पीछे है उसमें क्रोशिया डालना है। ये देखिए, अब पहली बार हम चेन बनाते हैं यहाँ, आगे हमें चेन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वो गैप हम अपने हिसाब से देख लें क्या कितना हमें गैप रखना है। अब ये देखिए, यहाँ मैंने टच कर दिया इसको। अब मुझे क्रोशिया यहाँ डालना है, ये यहाँ, ये देखिए, एक बार आप ध्यान से देख लें कैसे मैं कर रही हूँ। ये, ये जो चार हैं, इसके दो के बीच में मैं क्रोशिया यहाँ ये डालूंगी। यहाँ सिंगल क्रोशिया से इसको हमें ज्वाइंट करना है और डबल क्रोशिया से ऐसे धागा लेके और इसमें हमें ये तीनों एक बार ही निकालने हैं। ये देखिए, अब मैं ये पूरा ऐसे ही बना लूँगी। पूरा बनाने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, टिक्कियाँ हो गई बनकर तैयार। और कैसी लगी दोस्तों? अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।